में आगे बढ़ते हैं, आपको बता दें कि लखनऊ में इंडिया न्यूज संवाददाता ने नगर निकाय चुनाव को लेकर मंत्री दयाशंकर सिंह से खास बातचीत की है। क्या कुछ उन्होंने कहा है, सुनवाते हैं।
उत्तर प्रदेश में नगर निकाय के चुनाव की तैयारियों में राजनीतिक दल जुट गए हैं। यदि भाजपा की बात करें तो भाजपा में हमारे साथ मंत्री दयाशंकर सिंह मौजूद हैं, परिवहन मंत्री हैं। सर, आप संगठन में रहे हैं, एक बड़ी जिम्मेदारी के तौर पे आपको देखा जाता है, क्या मानते हैं इस नगर निकाय चुनाव में क्या लक्ष्य है भाजपा का?
देखिए, नगर निगम में भारतीय जनता पार्टी शत प्रतिशत सीटें जीतेंगी। पिछली बार 16 में से 14 हमने नगर निगम में जीते थे, 200 में से 160 हमारे नगर पालिकाएं जीते थे। नगर पंचायतों में भी सर्वाधिक सीटें हमारी थी, लेकिन इस बार मोदी जी और योगी जी के जो काम हुआ है जनता के बीच में, उसके आधार पर हम लोग फिर से जाएंगे और इस बार हम लोग शत प्रतिशत सीटें जीतेंगे।
कल एक देखा गया तस्वीर आपकी मित्रता की और आप ओम प्रकाश राजभर जी से मिले, चाय पिए उनके साथ। उसके बाद उनका एक बयान आया कि मायावती को पीएम क्यों ना बनाया जाए, उनको चेहरा क्यों ना बनाया जाए।
देखिए, उस बयान को आप लोगों ने गलत तरीके से लिया। उन्होंने ये कहा था अखिलेश यादव जी के बारे में कि अखिलेश यादव जी ममता बनर्जी से और चंद्रशेखर से में जो है मैं तेलंगाना में जाके मिल रहे हैं। उत्तर प्रदेश में मायावती जी जनाधार वाली नेता हैं, चार बार मुख्यमंत्री रही हैं, तो यदि वो सही में गंभीर हैं तो ऐसे नेताओं के साथ उनको मिलना चाहिए, न कि जिससे एक वोट नहीं मिलने वाला है। ममता बनर्जी का उत्तर प्रदेश में एक वोट नहीं है, चंद्रशेखर जी का एक, एक वोट नहीं है, तो वो केवल वो सीरियस नहीं है, इसलिए वो, उन्होंने कहा कि उनको मायावती जी से मिलना चाहिए था, उनको एक गठबंधन में शामिल करें तो कुछ उसका सार्थकता हो सकती है, क्योंकि पीएम पद कोई खाली नहीं है और भविष्य में भी खाली होने वाला नहीं है। उत्तर प्रदेश में आपने देखा कि सब लोग मिल करके भी चुनाव लड़े तो उन लोगों को कितनी सीटें मिली, सब एक हो गए तब भी उनको सीटें नहीं मिली। तो अभी तो मोदी जी की लहर को इन लोगों ने देखा, इस बार सुनामी बहेगी, वो सीटें भी जो है भारतीय जनता पार्टी जीतेगी। उत्तर प्रदेश की 80 के 80 सीटें भाजपा जीतेगी।
आपकी तैयारी ये बता रही है कि लोकसभा के भी संकेत आप दे रहे हैं इंडिया न्यूज पे। क्या माने अखिलेश यादव जो नजर है 120 सीटों पे है, यूपी नहीं बिहार तक दौड़ लगा रहे हैं, इनकी दौड़ सफल हो पाएगी या फिर कहीं दौड़ डगमगा जाएगी?
मैं आपसे कह रहा हूं कि इस बार एक सीट इनको उत्तर प्रदेश में नहीं मिलेगी, 80 की 80 सीटें नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व में उत्तर प्रदेश में भारतीय जनता पार्टी जीतेगी।
हमारे साथ इंडिया न्यूज में जानकारी साझा कर रहे थे परिवहन मंत्री उत्तर प्रदेश सरकार के दयाशंकर सिंह। बड़े दावे के साथ उन्होंने कहा है कि जो दौड़ लगा रहे हैं उनको एक भी सीट उत्तर प्रदेश में नहीं मिलेगी। यानी नगर निकाय के चुनाव की बात करें उसमें भाजपा का जो एक दावा है वो मजबूत है। वहीं इन्होंने संकेत उत्तर प्रदेश में जो लोकसभा की सीटें हैं, लोकसभा के चुनाव है, उसमें भी बड़ा दावा कर दिया है कि भाजपा की जो तैयारी है वो बिल्कुल स्वरूप के तहत है, एक अच्छी तैयारी है और लोकसभा में भाजपा की एक बड़ी जीत।